आप हैं bihar samvaddata के साथ और मैं हूं मनोज चतुर्वेदी। हमारे ठीक पीछे आप Patna HighCourt देख रहे हैं और जब यहां का डंडा चलता है तभी Patna के एसपी राजीव मिश्रा के कान जो हैं वो खड़े होते हैं। जी हाँ, और ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि उनके कान क्यों खड़े हुए। इसी Patna HighCourt की दो महिला वकीलों के साथ यहीं आसपास इसी चौराहे पर, यही ये चौराहा है Patna HighCourt का, और इसी चौराहे पर ऑटो वालों का जो छिनतई गैंग है उसने उनका चैन और तमाम रुपए पैसे छीन लिया, जिसमें प्रियम और चंदना दो महिला वकीलें थी जिनका पैसा छीन लिया गया। और वो जब कोतवाली थाना गई तो उन्हें SSP ऑफिस भेज दिया गया कि आप SSP ऑफिस जाइए, वहाँ कंप्लेन लिखवाइए। 3 घंटा उन महिला वकीलों को थाना में बैठाए रखा गया, कोतवाली में बैठाए रखा गया और एफआईआर दर्ज नहीं हुई। दूसरे दिन Federation of women's lawyer association जो है महिला वकीलों का Patna HighCourt में, उन्होंने चीफ जस्टिस के पास मामला दायर कर दिया और चीफ जस्टिस की दो जजों की बेंच, चीफ जस्टिस के दो जजों की बेंच विनोद चंद्रन और पार्थ सारथी के खंडपीठ ने तुरंत कोतवाली थाने के दरोगा माने इंचार्ज और SSP राजीव मिश्रा को मौजूद रहने के लिए कहा HighCourt में। दोनों मौजूद रहे और कहा कि मामला क्या है, जब महिला वकीलों के साथ इस तरीके की घटनाएं घट सकती हैं तो जनरल महिला जो सड़कों पे चलती हैं उनके साथ क्या होता होगा। SSP राजीव मिश्रा और कोतवाली थाना के दरोगा आनन फानन में आए और चीफ जस्टिस ने कहा, दो जजों की खंडपीठ ने कहा कि मामला बहुत ही गंभीर है। जब Patna HighCourt की महिला वकीलों के साथ ऐसी छिनतई सड़क पर हो सकती है, वो भी HighCourt के सामने, तो आम महिला जो है Patna में कैसे सुरक्षित होगी। उन्हें इंक्वायरी करने के लिए कहा गया। जिन महिलाओं वकीलों का चैन छीना था उन्हें ले जाया गया जो है कमांड कंट्रोल सेंटर, जहां से ये कैमरे चलते हैं कि पहचानिए, सब कुछ चला। लेकिन कल जो हुआ, फिर 18 अगस्त को फिर से सुनवाई हुई थी, लेकिन कल जो हुआ SSP Patna राजीव मिश्रा और कोतवाली थाने के दरोगा ने कोर्ट को बताया कि जितने भी मुजरिम थे वो पकड़े गए हैं और सारे सामान की बरामदगी कर ली गई है।
अब आप समझ सकते हैं कि जब HighCourt का डंडा जो है वो चला patna के SSP राजीव मिश्रा के ऊपर, तो मुजरिम भी पकड़े गए, सामान भी बरामद हो गया। तो HighCourt के क्या इसी दिशा निर्देश को पालन करते हुए patna के SSP राजीव मिश्रा तमाम ऐसी घटनाएं जो patna की सड़कों पर महिलाओं के साथ हुई है, उनके चैन की बरामदगी, उनके पैसों की बरामदगी, जो डकैतियां हुई हैं वहां भी लगे हैं सीसीटीवी कैमरे, क्या करा पाएंगे? शायद नहीं करा पाएंगे, क्योंकि patna की पुलिस पर जब तक इस उच्च न्यायालय का डंडा नहीं पड़ता है तब तक इस patna की पुलिस के कान पर जू नहीं रेंगता है। अब आप समझ सकते हैं कि क्या ये संभव है कि हर मामले में उच्च न्यायालय को दखल देना पड़े? शायद नहीं, लेकिन तमाम इन मामलों में उच्च न्यायालय को दखल देना पड़ता है और तब patna पुलिस को सख्ती से यह समझाना पड़ता है कि आप अपने कर्तव्यों का निर्वहन क्यों नहीं कर रहे हैं। चाहिए तो ऐसा कि जैसा कि वुमेन्स लॉयर फेडरेशन ने ये किया है कि तमाम एक साल के अंदर जो घटनाएं घटी हैं उसको भी इसी के साथ जोड़ दिया जाए, ताकि उन गरीब महिलाओं का भी जो धन की हानि हुई है वो बरामद हो सके। आखिर bihar पुलिस ही कह लीजिए, patna पुलिस कह लीजिए, कब तक अपने इन कामों पे, कारनामों पे पर्दा डालती रहेगी और HighCourt जो है अपना डंडा चलाकर इन्हें शर्मसार करता रहेगा। शायद patna पुलिस को शर्म आना चाहिए कि उनके काम की लापरवाही के कारण हर बार इसी HighCourt को उन पर डंडा चलाना पड़ता है। मैं मनोज चतुर्वेदी, patna.